थोड़ा डाउ फ्यूचर्स ने भी मोमेंटम गिव अप किया है सर। पचास पॉइंट ही ऊपर है। नैस्डैक फ्यूचर्स हल्की नरमी दिखा रहे हैं तो थोड़ा वॉलेटाइल हुए हैं डाउ फ्यूचर्स बट वैसे कुछ ज्यादा परेशानी नहीं है। यूरोप के बाजार कल एक परसेंट ऊपर थे, अभी भी अगर आप देखें आधा परसेंट ऊपर ही आपको दिख रहे हैं सर। एशिया भी ठीक ठाक था, इनफैक्ट हांगकांग तो सवा परसेंट ऊपर ही बंद हुआ। हमारे बाजार में ही ज्यादा प्रेशर है, थोड़ा ग्लोबल मार्केट्स को अंडर परफॉर्म कर रहे हैं। क्या रहा है सर?
राय दीप वही है, रेंज में फंसे हुए हैं आज, रेंज के थोड़े निचले सिरे की तरफ हैं और डाउ फ्यूचर्स भी हरे निशान निशान में हल्के फुल्के, तो ज़्यादा कुछ है नहीं है। मतलब बहुत मेरा अपना वही फॉर्मूला है, सोलह हज़ार आठ सौ पच्चीस, सोलह हज़ार नौ सौ पच्चीस खरीदारी की रेंज है। सोलह आठ सौ के नीचे बंद होगा तो Exit कर लेंगे लॉन्ग पोजीशन से, अदरवाइज ये रेंज खरीदारी करने की है। ऊपर की तरफ वही सत्रह हज़ार पचास, सत्रह हज़ार एक सौ पचास की रेंज में आएगा तो वहाँ प्रॉफिट बुक किया जाएगा। अब आएगा आज लगता तो नहीं है। Bank Nifty में नीचे की तरफ उनचालीस हज़ार पचास, उनचालीस हज़ार एक सौ पचास खरीदारी की रेंज है और ऊपर में वही उनचालीस हज़ार छह सौ से उनचालीस हज़ार आठ सौ की रेंज है प्रॉफिट बुकिंग की। बीच में पाँच सौ के आसपास ट्रेड करा तो कुछ करने जैसा है नहीं। डेटा बता दूं आपको, सत्रह हज़ार इसके नीचे ट्रेड करना और आखिरी एक घंटे में डेढ़ घंटे में अच्छी बात तो नहीं है, क्योंकि आज फिर से आप सत्रह हज़ार के नीचे बंद होने की तैयारी करते हुए दिखेंगे लगातार तीसरे दिन। सत्रह हज़ार के पुट पर एक करोड़ तैंतीस लाख अड़तीस लाख शेयर है जो हाईएस्ट है, और कॉल्स पर यहाँ पर भी हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट यहीं पर है। तो दीप पुट और कॉल दोनों में सत्रह हजार के लेवल पर ही हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है, एक करोड़ चालीस लाख और एक करोड़ अस्सी लाख शेयर, कॉल राइटर्स एक करोड़ अस्सी लाख शेयर। तो सत्रह हजार के ऊपर टिकना बहुत जरूरी है। आज सुबह भी हम ये बात कर रहे थे कि सत्रह हजार से आप तेजी और मंदी गिनिए गिनिए तो सत्रह हजार से नीचे ही है तो थोड़े खराब तो है ही।
यस
क्लोजिंग सत्रह हजार के आसपास या इसके ऊपर की मिल जाए तो ये अपने आप में ठीक है। अब तक की जो लोएस्ट क्लोजिंग मिली पिछले दो हफ्तों की, दस दिनों की, वो है दीप सत्रह हजार नौ सौ पैंतालीस की, जो आपको परसों मिली थी। ठीक है, परसों मतलब फ्राइडे।
जी।
ठीक है, तो सत्रह नौ सौ पैंतालीस के नीचे बंद होना थोड़ा और कमजोरी बढ़ाएगा और सत्रह हजार के ऊपर बंद होते तो ठीक ठाक है। अब आइए Bank Nifty, उनचालीस हजार चार सौ, उनचालीस हजार पाँच सौ सपोर्ट जोन है। उनचालीस पाँच सौ के पुट पर पचपन लाख शेयर है, हाईएस्ट है। उनचालीस पाँच सौ के कॉल पर साठ लाख शेयर है, हाईएस्ट है। तो अभी जो डेटा बन रहे हैं उनचालीस चार सौ, उनचालीस पाँच सौ सपोर्ट जोन है, उनचालीस पाँच सौ, उनचालीस छह सौ रुकावट के। ये दो सौ पॉइंट की रेंज में Bank Nifty बहुत गजब का फंसा पड़ा है। तो अगर उनचालीस चार सौ के नीचे ट्रेड करना शुरू करेगा तो उनचालीस हजार दो सौ पचहत्तर और उसके बाद उनचालीस एक सौ पचास का रास्ता खुलेगा। उनचालीस छह सौ के ऊपर ट्रेड करना शुरू करेगा तो उनचालीस सात सौ, सात सौ पचास, आठ सौ पच्चीस, ये तीन लेवल्स आएंगे। और जब तक इस दो सौ पॉइंट के रेंज में ट्रेड करता है तो ये नोटा टाइप वाला मामला कुछ भी करने जैसा नहीं है। कंपेरेटिवली Bank Nifty थोड़ा कम कमजोर है, Nifty थोड़ा ज्यादा है।
जी।
या तो Nifty ऊपर आ जाए या Bank Nifty नीचे आ जाए, दो में से एक चीज होगी और वो क्या होगी डाउ फ्यूचर्स डिसाइड करेगा।
हम्म गॉट it sir. चलिए ये है आपके लिए इस समय के बाय the way.